नगरोटा मुटबेड पर दिखा भारत का कड़ा रुख दिल्ली में पाक उच्चायुक्त को बुला कर लगाई फटकार मतुरा में गोवर्धन के एक आश्रम में संदिग्ध हालात में दो साधुओं की मौत तीसरे की हालत गंभीर यूपी के बांदा में ट्रिपल मर्डर से संसनी सिपाही मा और बेहन की कुलहारी से काट करकी हत्या भारत में पिछले 24 घंटे में सामने आए 46,232 मामले संक्रमन मुक्त मरीजों की संख्या 84 लाग के पार बात करें महापर्व छट की तो उगते सूर्य को अर्ग्य दे कर संपन हुई छट पूजा भगवान से मांगी दुआएं अमेरिका में ट्रम्प के बेटे डोनाल जूनियर हुए कोरोना संक्रमित जारखंड में पाटन युवा समाद सेवी प्रिंस पांडे एवं उनकी माता जी एवं चाचा जी के द्वारा आस्था के महापर्व छट पर्व के शुब अफजर पर सभी छट व्रतियों को हर पल के पास जाकर फल एवं अगरबत्ती का किया गया वित्रण जारखंड में पाटन थान चेत्र के जंगहा सी पंचायत के युवा समाद सेवी सुधीर कुमार यादव के द्वारा महा परुछट पूजा में पूजा सामगरी का घर घर जाकर किया गया वित्रण शाह जहापूर में मंडी सबजियों का लेकर आ रही एक गाड़ी डिवाइडर में टकराई हुआ काफी बड़ा हाथ्सा फीलि-भीत में जिलाधिकारी पुलकित खरे द्वारा रोजगार मेले का भीता काड़ कर किया शुबारं, गांधी प्रिक्षगर प्रांगण में हुआ ये कारिकरम शाह जहापूर में गन्ना शोद परिशद में आयोजित किये गए जनपद स्तर्य किसान मेला एवं प्रदर्शनी कारिक्रम शाह जहापूर जनपद में 300 लिटर अवैद कच्ची शराब उपकर्म सहित 27 अभ्यूक्त गिरफतार, 1000 लिटर लहन नश्ट की गई शाह जहापूर में 500 ग्राम चरस के साथ मादक पदार तसकर ग्रफतार शाह जहापूर में पुलिस टीम पर एक शराबी युवक्त ने किया हमला, हमले में कोतवाल, एक दरोगा और एक सिपाही हुए गंभीर रूप से घायल लखनों में बैंक ओफ बडोदा से लॉकर से गायब हुए एक करूड का सोना यूपी के मेरट में नकली किताबों का मामला आया सामने बीजेपी नेता संजीव गुपताव भतीजे पर चार्ड शीट सांसर द्रविकेशन का कुर्सी सी गिरते हुए वीडियो हुआ वाइरल बड़ी खबर अंसल एपी आई को लेकर फरजीवाडे का मामला आज पहुचा सुप्रीम कोड गंभीर खबर बिहार में छट पूजा की दौरान हुए अलग अलग हासो और वार्दातों में ग्यारा की मौत पटना में रिवॉल्वर के बल पर घर में खुसकर की चोरी चार लाख की संपती लेकर हुए जंपत चेन नहीं में साथ साल तक चला रेप का मुकदमा निकला जूटा अब आरोप लगाने वाली रियोवती देगी 15 लाग का मुआबजा मध्या प्रदेश में रेलवे ट्रैक पर हेटफोन लगा कर चल रहे दो लड़कों की दर्दनाग मौत शफ के वए 50 से 60 टुकड़े पलामो में प्रखंड छेतर के चौकरी गाओं के समी प्रात्मिक स्वास्रिकेंद्र भवन के सामने आमने सामने दोबाई की टकर में दो लोग घायल ड्रक्स मामले में छापे मारी की कारेवाही के बाद मशूर कॉमेडियन भारती सिंग से एनसेबी ने की पूच्टाच प्रात्मिक